एक टीचर होने के लिए आपको कुछ न कुछ जानना होगा है न? एक गुरू होने के लिए आपको कुछ भी जानने की जरुरत नहीं है. बस ऐसा है कि आप कुछ नहीं जानते मगर आपके पास देखने के लिए आखें हैं. आप जो चाहें देख सकते हैं और बता सकते हैं मगर एक teacher होने के लिए आपको कुछ न कुछ हाना चाहिए अगर आप कुछ नहीं जानते तो आप एक teacher नहीं बन सकते है ना गुरू बनने के लिए आपको कुछ भी जानने की जरुरत नहीं है एक खास तरका बोज चाहिए, बस आप, आप किसी चीज के जानकार नहीं है ये आसान है टीचर होना मुश्किल है क्योंकि आपको बहुत सी चीज़ां याद रखनी पड़ती है क्या हमें उसके बदले गुरू बनना चाहिए? माफ कीजी? क्या हमें टीचर बनने के बदले गुरू बनना चाहिए? बात यह एकि आप कभी गुरू बनने की कोशिश नहीं करते अगर लोग देखते हैं कि आपके पास एक खास तरका बोध है तो लोग आपको गुरू के रूप में पहचानते हैं आप कभी भी गुरू बनने की कोशिश नहीं करते मैंने हर कोशिश की है यो गुरू वाली चीज को हटाने की मगर आप नहीं कर सकते क्योंकि लोग किसने किसी रूप में उसे पहचान लेंगे आप चाहे कहीं भी हो चाहे आप भारत में हो या और कहीं वो शायद आपको गुरु न बोले, गुरु शब्द का इस्तेमाल न करे, लेकिन दुनिया में कहीं भी, अगर आप ऐसा व्यक्ति पाएं, जिनका बोध आपके बोध से परे है, क्या आप उन्हें अंदेखा कर पाएंगे? लोग स्वाभाविक रूप से उनके आसपास एकठा होते हैं, शायद वो गुरु शब्द का इस्तिमाल न करे, वो कुछ और बोले, लेकिन हमेशा ऐसा होता है, है न? चाहे दुनिया का कोई भी हिस्सा हो, बस इतना है कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में, लोग अपने आप स उभरे, बिना किसी सिस्टम के सपोर्ट के, भारत में लोग उभरे, क्योंकि यहां एक सिस्टम का सपोर्ट था, तो ज्यादा लोग उभरे, दूसरी जगाओं पर कोई सिस्टमिक सपोर्ट नहीं है, तो लोग अपने आप से उभरे, जब वो उभरे तो उन्हें कुछल दि किया और किसी और ने आकर उन्हें नीचे गिरा दिया है ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये दुनिया का कौन सा हिस्सा है अगर आप अगर लोगों को बोट का एक खास आयाम दिखता है तो स्वाभाविक रूप से वो उन्हें ग्यानी के रूप में पहचान लेंगे आम तोर पर भारत में हम ऐसे लोगों को साधू संत और रिशियों के रूप में पहचानते हैं संत का मतलब है कि वो सुखतता के एक खास तर पर पहुँच गए हैं वो लोगों को आशिरवाद दे सकते हैं उनकी मौजूदगी में हर कोई अच्छा मैसूस करता है थोड़ी खुशाली आती है मगर वो कुछ सिखाते नहीं हैं वो सिर्फ आशिरवाद देते हैं साधू का मतलब है कि उनकी थोड़ी पकड़ ह वो सुखद हो गए हैं उनकी उर्जाएं सुखद हो गई हैं लेकिन उन्होंने थोड़ा ग्यान भी प्राप्त किया है ग्यान के कुछ खास आयाम एक साधू खगोल शास्त्र या जोतिश विद्या या किसी दूसरे आयाम में अच्छा हो सकता है सभी भारती गणितग्य संगीतकार, नर्तक ये सबी चीज़ें थे क्योंकि गणित स्वाभाविक रूप से आया जब किसी ने अस्तित्व की गहराई में जहाका है तो उसकी गणिती प्रिष्ट भूमी मानव बुद्धि मत्ता में अभिव्यक्ति पाने लगी और इस तरह वो स्वाभाविक रूप ध्यान देने का एक खास तरथा, वो साधू होते थे, रिशी का मतलब है जो देख सकते हैं, देखे ये बहुत उप्युक्त अभिव्यक्ति है, जो जीवन को उस तरह देखता है, जैसा वो है, तो क्या दूसरे लोग नहीं देख पाते? हाँ, दूसरे नहीं देख पाते, द आप जंगल के जीवों से पूछिए, उनकी इंद्रिया उन्हें बताती है, ये रात है, दिन अभी से कुछ गंटे बाद होगा, तो ये इंद्रियों की व्याख्या है, जो आप जानते हैं, आप देख नहीं रहें, रिशी का मतलब है कि वो इसे वैसे ही देखते हैं, जैसा कि परंपरा में एक संत कभी गुरू होने का दावा नहीं करते थे, वो सिर्फ एक संत थे, वो जानते हैं कि उनका गुण है कि वो एक फूल की तरह बन गये हैं, वो आशिरवात दे सकते हैं, उनके सुगंध लोगों पर असर करेगी, वो बस ऐसे हैं, सादू वो है, जो हमे उपर है कि वो क्या करना चुनते हैं, वो ऐसी चीज करेंगे जो उस समय समाज में जरूरी है, या अगर उन्हें परवा नहीं है, तो वो उसे छोड़ देंगे और बैट जाएंगे, लेकिन वो देखते हैं, तो एक गुरू को जरूर देखना चाहिए, वरना वो गुरू न अगर आप वो सवाल पूछ रहे हैं, तो ये एक निराशा जनक भविश्य है, क्योंकि अगर बहतर भविश्य होने का आपका नजरिया सिर्फ इस सवाल से है, कि क्या मुझे नौकरी मिलेगी, क्या मेरे पास पैसा होगा, क्या मैं टैक्स दे पाऊंगा, क्या मैं आपने बि इस तरह से देख लें, कि आज जीवन अभिव्यक्त हो रहा है, अगर मैं देखता हूँ, कि अगर आप ये, ये और ये करें, तो किसी और रूप में अभिव्यक्त हो सकता है, अगर मैं आपको सही चीज सुझा सकूँ, ऐसा इसलिए, क्योंकि आपने ये देखा है, तो वो इन दिनों कुछ तकनीके आई हैं, मैं इन तकनीकों का नाम नहीं जानता, मगर कुछ चीजें, जो मैंने देखी, वो वाकई असाधारन है, ठीक है, देखें, अभी अगर, अगर आप यहाँ बैठें, मान लीजे, आप आसन कर रहे हैं, मान लेते हैं, कि आप ये सब ही आसन करते हैं, और जले जाते हैं, अब जिस जगाये पर आपने आसन किये थे, वहाँ एक खास memory है, आज कल वो ने क्या कहते हैं, मुझे पता नहीं है कि, क्या, इसकी image बनाने के तरीके हैं, आप यहाँ बैठे, कुछ किया, और चले गए, अब वो आकर इसकी image बना सकते हैं, जो इसका उपयोग क्या है? इस पर कैसे जाएं? मेरा मतलब है, वो सिर्फ युद्ध के संबंध में सोच सकते हैं, ठीक है? वो सोचिंग है कि उसे सेना के इस्तिमाल में कैसे लाएं? वो एक अलग चीज है, लेकिन अगर आप यहां आसन करते हैं और चले जाते हैं, अगर मैं इस करने को कहते हैं, आपके अंदर बस उसे करने की समझदारी होनी चाहिए. मैं कुछ सरल चीजें कहूंगा, आप टहल कर क्यों नहीं आते? अरे मैं टहलने क्यों जाओ, सुबह मैं टहला था? ठीक है? क्योंकि जैसे ही आप तारकेक रूप से इन चीजों को समझने की कोशश क करते हैं, ये चीजें काम नहीं करेंगी. तो ये चीजें हमेशा सुक्ष्म रूपों में की जाती हैं. सिर्फ कुछी लोगों में उन सुक्ष्म निर्देशों को पालन करने की समझदारी होती है. सब लोग सवाल और बहस करेंगे, हर किसी से चर्चा करेंगे और तुरंत उ साल इंतजार कीजिए, देखते हैं, व्यक्ति के जीवन में ख्षण आते हैं, चीजें करने के चक्र में कुछ ख्षण आपके जीवन में आते हैं, उस ख्षण जब जरूरी हस्तक शेप किया जाता है, अगर आप उसे नहीं अपनाते, वो ख्षण निकल जाएगा और हमें इं दजार करना होगा, लेकिन जब वो ख्षण आता है, स्वभाविक रूप से निर्देश मिलेंगे, जब उन निर्देशों, अब जब मैं ये कह रहा हूं, तमाम चंचल दिमाग हर चीज़ को एक संकेत की तरह देखना शुरू कर देंगे, कलिफोर्निया में उन्हें हर तरह के संकेत मिलते हैं, हर दिन, तो इन चीज़ों में खत्रा है, लेकिन कम से कम, जब स्पष्ट मौखिक निर्देश दिये जाते हैं, लोगों में उसे करने की समझदारी होनी चाहिए, वरना क्योंकि अगर मैं उसे समझाने की कोशिश करूं, तो ये काम नहीं करेगा, ये काम के मन में जो होता है, उसे उस तरह से नहीं समझा जा सकता, जिस तरह हम शारीरिक गतिविधियों को समझते हैं, है ना? आपकी भावनाव में जो होता है, उसे आपकी मन की गतिविधियों की तरह तारकिक रूप से नहीं समझा जा सकता, है ना? जैसे जैसे चीज़ें सूक् तो इनसान मर जाएंगे अगर आप इनसानों को भौतिक चीजों की तरह संभालने की कुशिश करते हैं तो आप देखेंगे कि कोई भी आपके साथ नहीं होगा, है ना? हाँ है ना? क्या आप इनसानों को संभालने के लिए भौतिक नियमों में धील नहीं देते? कोई दूर है, आप कहते हैं ठीक है, एक, दो, तीन, चार, चार लोग लेकिन अगर वो आपके घर में हैं, आपके परिवार के तरह हैं तो क्या आप उनसे बाचीत के लिए भौतिक नियमों को रिलाक्स नहीं करेंगे? अगर आप नहीं करते, तो आप इस धर्ती पर किसी इनसान को नहीं जान पाएंगे तो इस धील को आगे बढ़ाना होगा जैसा कि कहा जाता है, अगर आपके जीवन को विकास करना है तो आपको ज्यादा से ज्यादा चीज़ों को इससे मुक्त करना होगा लेकिन इसके लिए आपके पास बहुत स्थिर तारकिक दिमाग होना चाहिए अगर आपके पास वो नहीं है, तो आप ब्रह्म की प्रक्रियाओं में भटक जाएंगे आध्यात्मिक प्रक्रिया में ऐसा होता है कि अगर आप एक बहुत स्थिर शरीर और स्थिर मन कायम करते हैं तो हम आपको अतार्किक चीजों के अनुभव में ले जा सकते हैं अगर आप इसे कायम नहीं करते अगर हम आपको एक अतरकिक अनुभव में ले जाते हैं उसके बाद आपकी कल्पना इस तरह भागेगी कि आप ब्रहम में पढ़ जाएंगे और सोचेंगे कि यही असली है ब्रहम असली से कहीं ज्यादा शक्तिशाली है असल में वो है क्योंकि वो exaggerated है देखिए लोग उनसे ज्यादा प्यार करते हैं जिन्हें उन्होंने नहीं देखा है बजाये उनके जिन्हें उन्होंने देखा है वो cinema जाते हैं जो भी यह रजनी कांत या टॉम क्रूज या आमिता बच्चन वो बहुत बड़े आदमी है और लोग उनसे अपने बगल में बैठे लोगों से ज्यादा प्यार करते हैं क्योंकि वो सब बढ़ा कर दिखाया है है ना क्योंकि यह इतना exaggerated है वो आदमी इतना बड़ा है वो इतना उचा बोलता है और हर चीज़ जो वो करते हैं वो बड़ी है आपके बगल में बैठे लोग उतने बड़े नहीं दिखते वो इतना उचा नहीं बोल सकते वो इतना बड़ा कुछ नहीं कर सकते तो ब्रहम एक exaggerated वास्तविक्ता है इसके कारण वो वास्तविक्ता से ज्यादा शक्तिशाली चीज़ बन सकती है लेकिन एक बार आप ओड़ कर भ्रहम की स्थिती में जाते हैं आप पागलपन के खत्रे पर होते हैं आप अपने मन की मूल भूद स्थिरता को खत्रे में डाल रहे हैं अगर आप बहुत दूर चले जाते हैं तो आप वापस भी नहीं आ सकते अगर आप यहाँ बैटकर दो मिनिट के लिए कुछ मज़िदार सपना देखकर वापस आ सकते हैं, यह अच्छा है लेकिन आपने सपना देखना शुरू किया और आपको पता नहीं कि कहां रुखना है फिर पागलपन है, है ना? तो एक बहुत स्थिर शरीर और मन कायम करना एक महत्वपूर्न हिस्सा है अगर हम आध्यात्मिक पहलूँ की खोज करना चाहते हैं हमें जानना चाहिए कि क्या कलपना है और क्या नहीं इसके लिए एक बहुत ज्यादा फोकस स्थिर्था की जरूरत है अब ये सरल चीज जो आप कर रहे हैं कि जागरूपता में इस तरह जम जाते हैं और आपके पीछे आता हुआ दूसरा कलपनिक दृष्ष्य बनाते हैं इसके लिए बहुत ज्यादा मानसिक महनत चाहिए आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? सिर्फ ये पक्का करना कि आपकी सांस सामान्य से थोड़ी गहरी हो बहुत मानसिक महनत चाहिए अगर आप अपने मन को इस तरह इस्तिमाल करते रहे तो मन बहुत स्थिर आधार बन जाता है ये कोई कल्पनिक स्थिती नहीं है ये अपने आप में एक ठोस आधार है तंत्र की पूरी प्रणाली ऐसी है कि आप फिर उत्पन्न करते हैं अगर आप ये गुलाब की पंखोडी लें मेरे ख्याल से हमने आपको इसके बारे में बताया है बस इस गुलाब की पंखोडी को लीजिए इसे जितना संभव हो उतने ध्यान से देखे अपने मन में उसे फिर से बनाईए अगर आप चाहें तो आप गुलाब की पंखोडी आस्मान से नीचे गिरा सकते हैं आपने इतने डीटेल से देखा है आपने इसके हर मिलिमीटर, हर माइक्रो मिलिमीटर को ध्यान से देखा है और अब आप उसे बनाते हैं देखे, अभी कोई पेंटिंग बना रहा है, ठीक है? ये कैसे है? क्योंकि कहीं न कहीं उनके मन में उस पत्ते या फूल या किसी भी चीज़ की छवी एकदम सटीक है, है न? तो मन इसमें सक्षम है अगर आप ऐसा कोई प्रभाव लेते हैं और इसमें अभिव्यक्ति करते हैं दीरे दीरे आप इस तरह मन में ये अप्यास करें तो ये बहुत स्थिर और शक्तिशाली उपकरण बन जाता है अब आप योग करते हैं, आप कहीं ओड़ कर नहीं जाते हैं आप सिर्फ उसे स्थिर करते हैं, स्थिर करते हैं, स्थिर करते हैं अगर ये बहुत स्थिर हो, तो आप इसमें कुछ भी उतार सकते हैं अगर ये उतना स्थिर नहीं है फिर अगर कोई बड़ी चीज आपके पास आती है तो लोग तूट जाते हैं या पीछे हड़ जाते हैं बहुत से लोग पीछे हड़ जाते हैं जब भी बड़े अनुभव होते हैं बहुत से लोग अगर उनके साथ कुछ बड़ा होता है तो वो उससे डर जाते हैं वो उससे बचने लगते हैं वो पीछे हट जाएंगे लेकिन अगर उनके पास बहुत स्थिर दिमाग होगा तो जब भी कुछ बड़ा होगा वो आगे बढ़ेंगे ऐसा लोगों के साथ सिर्फ आध्यात्मिक प्रक्रिया और रहस्य पून आयामों में ही नहीं हो रहा साधारन भौतिक जीवन में भी होता है ज्यादतर मैं ये गौर करता हूँ कि अगर जीवन काम करता है तो ज्यादतर लोग बहुत ही मूर्ख बन जाते हैं बहुत कम लोग अपनी दौलत और प्रभाव का अपनी खुशाली के लिए इस्तिमाल करते हैं ज्यादतर लोग मूर्खता पून हो जाते हैं वो सिर्फ इसले पीछे अटना चाते हैं क्योंकि चीजें काम करने लगी ऐसा नहीं होना चाहिए अगर चीजें काम करती हैं तो आपको आगे बढ़ना चाहिए है ना लेकिन होगा ऐसा अगर हमारा सिस्टम तयार नहीं है और चीजें आगे बढ़ती है तो बहुत एक रूप से या मनोवग्यानिक रूप से या आध्यात्मिक रूप से जिस भी रूप से, अगर हम तैयार नहीं है और कोई चीज आगे बढ़ती है, तो हम पीछे अड़ जाते हैं। यह स्वाभाविक रूप से होता है, यहां तक कि आध्यात्मिक अनुभव भी लोगों को पीछे के ओर ले जाते हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि जरूरी तैयारी और साधना नहीं है, इसलिए यह हमेशा नियंत्रित होता है। लेकिन वो उनके लिए अच्छा नहीं होगा, वो उन्हें पीछे की तरफ ले जाएगा।